आपको सागत है इस वीडियो रिकॉर्डिंग में मैं देखिए पहाड में यह जर्सी और अलस्टीन की संभावना पर एक वीडियो बना जका हूँ और पहाड में आप इनको बड़े प्रेम से रख सकते हैं और यह आपको बहुत दूर देंगी पर पहाड में चारे की कमी है त आपको कहीं जाने की जरूबत ही नहीं है और हाइड्रोफोनिक अथर में 20 डिग्री से नीचे वे होता है तो गहुं अगरा तो टेम्टेशर महां पे रहता है और अगर आप सोल अनरजी को यूज करते हैं तो हाइड्रोफोनिक आप अच्छी तरह से कर सकते हैं और हाइड् प्रकाश तो आप सोरूर्जास के सकते और पानि आप डिपल में कर सकते हैं और प्रकाशच हैप प्रकाश को यूज का फेजरल आप में प्ली है थानि का पेज नाप लीज में ऐस evento कि आills को आप इसको इसकोनेट पे दिय में सब्सक्रैने और जिता यह आपका नौर्स- औरैबिया या जहाँ जहाँ खेती नहीं होती है, वहाँ पर हिड्रोफोनिक से कर रहे हैं, एक किलो मक्का या गहू से, आट किलो चारा हो जाता है, और वह काफी है, उसमें काफी इन्ञाइम रगरह होते हैं, उसे बड़े प्रेम से काते हैं, आप किसी भी जान्वर को खिला सकते हैं, मुर्गी को भी खिला सकते हैं, सुगर को भी खिला सकते हैं, बकरी को भी खिला सकते हैं, इसमें थोड़ी सी प्राब्लम फंगस लगने की होती है, और चुओं की होती है, चुओं बड़ी जल्दी लग जाते हैं, तो उसका आप राज कर लिए फंगस का तो ऐसा है, Pungus के लिए अप Domex आए आप就到 माटा है उसमें पहले अपने पीश को विगा ये और उसके बाद उसको काफी दोई करिये आपको Pungus नहीं लगेगा दूसरी बात चुओवों से बजने के लिए बचने के लिए तो काफी है पर वह जानुवर होता है जह कोर होती है गिनी फाउल की तद्वीर आप देख सकते हो नेट पे भी देख सकते हैं अगर आप को इनी फाउल ख लेंगे तो वह सारे चुओव हो सांप जो है उसमें नहीं नहीं पॉजिनिंग हो सकती है यह मैंने बारत वर्शन कहीं जाए कराया एक बिहार में है रजात गवाजी वो करते हैं इसको मैं उनका नमबर दे रहा हूँ सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं और आप इससे बखरी पालन और गाय पालन कर सकते हैं मेरे वीडियो भी देख सकते और आपको मिलते रहेंगे और मैं वीडियो जाए सर्मस्याओं पर बनाता हूं इसमें भाड़ाल से लेकर खश्मीर fieldENT गाए रखने की राजिस्तान से लेकर विजात तक अलग अलग स्ट्रेटिजी है इसके लिए मैं कोर्स भी चलाता हूं हफते बर का क्यमेंट कर देंगे 500 रुपे का तो आपका रिजिस्ट्रेशन आटोमेटिकली हो जाएगा मंडे से और आप उसके बारे में डिमोस्रेशन क् 48686 है जाने बाद आपने सुनागे